prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं prahar times. एक बार फिर Mumbra English High School में फीस माफ़ करने की मांग को लेकर पेरेंट्स इकट्ठा हो गए, मगर इस दौरान स्कूल के ट्रस्ट को 44 लोगों की फीस माफ़ करने की मांग की एक लिस्ट बनाकर नगर सेवक जफर नुमानी ने दिया है। Mumbra English High School में कुछ लोग ऐसे हैं जो रोज़ स्कूल की फ़ीस माफ़ करने की मांग कर रहे हैं और रोज़ स्कूल के चक्कर लगाते हैं। दरअसल ये लोग फ़ीस नहीं जमा कर पा रहे हैं और क्योंकि इनके पास पैसे नहीं हैं, ऐसा इनका कहना है। मगर वहीं 3 महीने की फ़ीस माफ़ करने के लिए 44 पेरेंट्स जो मजबूर हैं उनके नाम और सिग्नेचर के साथ स्कूल के ट्रस्ट को एक लिस्ट बनाकर दी गई है कि इनकी फ़ीस 3 महीने की माफ़ की जाए। वहीं जब हमने स्कूल के ट्रस्ट से इस संदर्भ में जानकारी ली तो ट्रस्ट के तरफ से भी बताया गया कि 44 पेरेंट्स की फ़ीस 3 महीने की माफ़ करने के लिए नगर सेवक जफ़र नुमानी की तरफ से उन्हें लिस्ट मिली है। हालांकि अभी तक फ़ीस माफ़ करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से कोई जीआर नहीं आया है, मगर ये 44 पेरेंट्स जो परेशान हैं, मजबूर हैं, इनकी फ़ीस माफ़ करने के लिए हम सभी ट्रस्ट के लोग इस पर आपस में राय मशवरा करेंगे। इसके बाद ही फैसला लेंगे कि आखिर इन 44 पेरेंट्स की फ़ीस माफ़ की जाए या नहीं। नगर सेवक जफर नुमानी ने क्या कुछ कहा है और 44 लोगों की जो पेरेंट्स की लिस्ट दी गई है उनमें से लोगों ने क्या कहा है, सुनिए।
जफर भाई, स्कूल प्रशासन से आज आप मिलने गए थे जो ट्रस्टी हैं, तो क्या फैसला हुआ मिलने के बाद, क्या कहा उन्होंने?
चलिए, ऐसा है कि कई बार कई दिन से मुम्ब्रा इंग्लिश स्कूल के बहुत सारे जो पेरेंट्स हैं बच्चों के, वो हमसे मुलाकात कर रहे थे कि सर हमारी फ़ीस कम से कम 3 महीने की माफ़ की जाए। हम कई बार आकर के यहाँ पर मुलाकात किए प्रिंसिपल से और कई बार हमारी बातचीत हुई, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि हम कोई डिसीज़न नहीं ले सकते। तो हमारी उनसे ये बात हुई थी कि अगर आप डिसीज़न नहीं ले सकते तो आप अपनी ट्रस्टियों को बुलाइए। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे बोलने पर ट्रस्टी यहाँ पर मौजूद थे और आए। आज हमारी उनसे बात हुई और उनको हम लोगों ने एक 45 लोगों की लिस्ट दिया था, जो हमारे को यहाँ के जो स्कूल में जो बच्चे जिनके बच्चे पढ़ते हैं वो पेरेंट्स ने हमने 45 लोगों की एक हमको लिस्ट दिया था। हमने वो लिस्ट ट्रस्टीज़ को दे दिया है और हमारी बहुत सारी बातें हुई उसमें। हमने उनसे एक रिक्वेस्ट और किया कि जो अगर आपने फ़ीस बढ़ाया है क्या, तो उन्होंने कहा हमने 1 रुपया फ़ीस नहीं बढ़ाया है और ना हम फ़ीस बढ़ाएंगे। दूसरी बात हमने उनसे एक चीज़ और कही कि जो लोगों की फ़ीस बैलेंस है आप उनको रिज़ल्ट नहीं दे रहे हैं, ऐसा सुनने में आया, तो उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, हम उनको रिज़ल्ट भी प्रोवाइड कराएंगे।
अभी आप जो 45 लोगों की लिस्ट बता रहे हैं, तो ये लिस्ट देने का क्या मतलब है, किस लिए दिए आपने?
हमने ये 45 लोगों की लिस्ट इसलिए दी है कि इनकी कम से कम 3 महीने की फ़ीस माफ़ की जाए और टर्म फीस माफ़ की जाए। तो उन्होंने ये हमसे वादा किया है कि हमको
माफ़ करने के लिए क्या कहा उन्होंने, माफ़ करेंगे?
माफ़ करने के लिए उन्होंने हमसे ये कहा है कि आप हमको लिस्ट दे दीजिए, हम ट्रस्टीज़ के और जो भी लोग हैं हम मिल करके हम लोग उस पर एक डिसीजन लेंगे और इंशाल्लाह आपको 1, 2, 4 रोज़ के अंदर आपको हम जवाब दे देंगे।
जफर भाई ने अभी आप लोगों से क्या कहा है, स्कूल में से बाहर आने के बाद क्या कहा आप लोगों से?
जफर भाई अंदर गए थे, हम लोग तो कई दिन से इधर पे आ रहे हैं, उन्हें भी बुला रहे हैं हमें फ़ीस माफ़ कराने के लिए, लेकिन हमारी फ़ीस है ना माफ़ नहीं हो रही है।
थोड़ा आवाज़ उठा।
वो बोल रहे हैं कि मार्च से लेके आपको अगस्त तक भरना है, तो हमारी यह है ना मांग है कि हमें फ़ीस माफ़ कराना है। तो हम जफर साहब को
नहीं, उन्होंने कहा 45 लोगों की लिस्ट दी गई थी।
वो 45 लोगों की लिस्ट पे ना साइन किए कि अगर ये फीस जो है आपकी है ना माफ़ कराना है तो उसके लिए हमारी साइन ली गई है और वो चीज़ है ना ट्रस्टी के पास गई है। ट्रस्टी ने कहा है कि इसके ऊपर हम डिसीज़न करके आपको बताएंगे। और हमें चाहिए कि हमारे घर में एक तो चूल्हा नहीं जला, आपको पता है कि फैब से हमारा ये मार्च से है ना लॉकडाउन है, लॉकडाउन से है ना जब से लॉकडाउन है तो ट्रेन भी बंद है, बस भी बंद है और काम भी बंद है। तो हमारे घर में तो ऐसी हर चीज़ की तंगी भी है, कड़की है, और तो उसमें बच्चों की फीस कहाँ से भरेंगे हम?
तो अभी क्या लग रहा है आपको, स्कूल प्रशासन से जो आश्वासन दिया गया है तो क्या लग रहा है कि माफ़ हो पाएगा क्या फीस आप लोगों का जो 45 लोगों का दिया गया है?
इंशाअल्लाह दुआ तो है। अभी ज़फ़र हमारे हिसाब से हम लोग इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, वो भी हमारे साथ आ रहे हैं। अभी ट्रस्टी को भी बुलाया गया है, अभी ट्रस्टी देखिए क्या डिसीजन लेती है। बोल तो हमारी तो मांग थोड़ी ज़्यादा ही थी, पर अल्लाह का शुक्र है उतने ही मान ले तो बहुत बड़ी बात है।
अगर
जो हिसाब से चल रहा है हमारा, फीस नहीं भर हम सकते हम लोग, लॉकडाउन है, घर में पैसे नहीं है, भाभी ने बताया राशन का प्रॉब्लम है, तो 2-2 3-3 बच्चों की फीस कहाँ से करेंगे। और प्लस ये लोग ऑनलाइन पढ़ाते हैं, वो भी आधा घंटा पढ़ा के हमसे अब ये कह रही कि 600 रुपया मंथली हमको दो, वो भी हमारे लिए गलत है। लेकिन अभी आप उसका एक्शन हम कैसे लें, उसके लिए हमारे पास कुछ भी नहीं है। अभी 2-2 3-3 बच्चे, मोबाइल चाहिए, वाईफाई चाहिए, इन्होंने ये हरकत की। ये लोगों ने अपने ऑनलाइन के लिए, अपनी पैसों के लिए 600 रुपए के लिए हमारे 2-2 हज़ार रुपये वाईफाई के लिए खर्च करा रहे।
हमें मालूम पड़ेगा तो हम
अब 600 नहीं है तो हम 2000 कहाँ से लगाएंगे, आप बताइए। क्योंकि आप लोग को ही पता है लोगों के घर कितने अंदर अंदर है, नेट का चलता है नहीं होता है।
अंदर का नेट का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है।
2-2 हज़ार रुपए का ऑनलाइन, ये हर खर्चा हमको बढ़ा दिया सिर्फ अपने 600 रुपए के लिए। कम से कम हमने हमेशा तुमको कॉपरेट किए हुए, तुम्हारे हमेशा फीस भरे, मई महीने की भी फीस तुम्हारी दी है, जहाँ पे बच्चे आते नहीं थे हमारे, तम फीस तुमको दिए, जो पैसे तुमने मांगे हमने दिए।
हमें चाहिए कि हमारे साथ भी कोऑपरेट करे।
आज तुम्हारा फर्ज है हमको संभालने का, हमको कॉपरेट क्यों नहीं कर रहे तुम?
और प्लस हर एक साल के बाद फीस बढ़ती थी, हर साल
गेट के अंदर आने नहीं दे रहे, गेट के अंदर नहीं आने दे रहे, बाहर हम लोग कब से खड़े, बिल्डिंग वाले हमको चिल्ला रहे।
प्लस एक,
अरे पेरेंट्स है हम लोग, हमारे से तुम्हारा चल रहा है।
हाँ
हाँ, क्या मुम्ब्रा के पेरेंट्स है तो कोई कुछ नहीं बोल सकता?
तुम्हारा राज चल रहा है।
हाँ, तुम आके हम पे राज करके दिखा रहे तुम लोग। हाँ,
नहीं, हर साल कैसा होता था, एक साल फीस है 600, दूसरे साल 100 रुपया बढ़ती थी, हर एक साल के बाद फीस बढ़ती थी।
12 बजे से हम लोग खड़े हुए यहाँ पे, पता है आपको?
हम उसके ऊपर भी ऑब्जेक्शन कभी नहीं उठाए। पहले 400 थी, फिर दूसरे साल 500 हुई, फिर तीसरे साल 600 हुई।
बुक के पैसे
अब ये साल तो खैर लॉकडाउन की वजह से बोले 700 ना, तो ये साल अगर लॉकडाउन नहीं होता 700 फीस भी होती थी। फीस कभी है ना वो नहीं होती, हर साल बढ़ती, हमने कभी उसका ऑब्जेक्शन नहीं उठाया।
कभी नहीं उठाए ऑब्जेक्शन हम लोगों ने, हमेशा फीस बढ़ाते हैं, हम पे भी करते हैं,
हाँ, हाँ, जब हम आपके साथ इतना कोऑपरेट करें तो आप भी हमारे साथ
ठीक।
आपका भी फर्ज बनता है हमें कोऑपरेट करिए।
कोऑपरेट कीजिए।
हाँ,
सिर्फ पेरेंट्स का फर्ज नहीं होता है कि हर बात के लिए कोऑपरेट करें, टीचर्स का, प्रिंसिपल का, मैनेजमेंट का भी फर्ज बनता है कि वो हमारे साथ कोऑपरेट करे।
आधा घंटा होता नहीं है टीचर का, बंद करो बंद करो। स्कूल मीटिंग नहीं होती, कुछ भी नहीं करते,
स्कूल मीटिंग होती है, जो फर्स्ट रैंक आता है, सेकंड रैंक आता है बच्चा।
Islamuddin भाई, मैंने अभी ये बात कह दिया है ट्रस्टी से कि एक शिकायत जो बार बार आती है कि मतलब टीचर्स वगैरह कायदे से बात नहीं करती है और जो हमारी बातों को जो भी अदर प्रॉब्लम है उसको सुना नहीं जाता है।
बात नहीं करते।
ऐसा अभी ये लोग शिकायत लेकर आए थे तो गेट के अंदर तो कम से कम जाने देना चाहिए, क्यों नहीं अंदर गए?
नहीं, मैंने मना किया था इस आज सुनिए ना मैडम, आज तो इनको मैंने मना किया था, बोला आप लोग बाहर रुकिए मैं बात करके आता हूँ। आज मैंने इनको मना किया था। मैंने अभी सारी बातें इनकी रख दिया, जो इनकी दिल की बात थी, जो इनके प्रॉब्लम से रख दिया, मैंने कह दिया है प्रिंसिपल से और आप लोगों से, मैं पेरेंट्स लोगों से, तमाम मुम्ब्रा स्कूल या कोई भी स्कूल के भी जो पेरेंट्स हैं, मैंने उनसे कह दिया है कि आप मुम्ब्रा स्कूल में जितने भी बच्चे पढ़ते हैं वो लोग जो भी कंप्लेन है उनको लिखित कंप्लेन दें और एक हफ्ते के अंदर आप उनको रिप्लाई देंगे कि आपने इस पर क्या एक्शन लिया है। अगर एक्शन नहीं लिया है तो ट्रस्टी ने मुझसे कहा कि जफर भाई आप मेरा नंबर रखिए और उसके बाद मुझे कॉल करिए। उसके बाद जो भी टीचर या जो भी स्टाफ हमारा बदतमीजी किसी से कुछ करता है हम उस पर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करेंगे, जो भी होगा।
ठीक।